विमेंस टी 20 वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में पहुचने वाली चारो टीमों का फैसला हो गया है जैसा हमने आपको पहले बताया था कि भारती टीम सेमी फाइनल में पहले ही पहुच चुकी थी इसके अलावा औस्टेलिया और इंग्लैंड की टीमें भी सेमी फाइनल के लिए पहले ही क्वालिफाई कर चुकी थी और अब चौथी टीम का भी फैसला हो गया है साउथ अफ्रीका ने चौथी टीम होने का एजाज हासिल किया है और उसने बांगला देश को पराजित कर सेमी फाइनल में अपना बर्थ आरक्षित करा लिया है इन चारो टीमों में किसका मुकाबला किस से होगा ये आज बताऊंगा साथ ही बताऊंगा कि ये चारो टीमें फाइनल में कैसे पहुची महिला टी-20 विशो कप के सेमी फाइनल में जो चार टीम में पहुची है उसमें डिफेंडिंग चैंपियन आस्ट्रेलिया है पिछले बार की जो रनर अप है 2020 टी-20 वर्ल्ड कप की इंडिया वो भी सेमी फाइनल में है तीसरी टीम इंगलैंड की है और जो एक और टीम है वो है मेजबान दक्षेन अफरिका अगर हम भारतिय पुल से स्टार्ट करें मतलब पुल B की बात करें तो इंगलैंड ने अपने चारो मैच जीते उसने भारत को भी पराजित किया उसने West Indies को भी पराजित किया Ireland को भी पराजित किया तो उसने अपने चारो मैच जीते हैं अपने आखरी मैच में पाकिस्तान जो है वो मैच नहीं जीत सका इंगलैंड से तो इंगलैंड ने इस तरह से चार मैच जीते जबकि भारत ने अपने पहले मैच में पाकिस्तान को पराजित किया था तो भारत ने पाकिस्तान को पराजित किया आयरलेंड को पराजित किया वेस्ट इंडीज को पराजित किया और इंगलेंड से वो अपना मुकाबला ग्यारह रनों से हार गई थी एक रोमांचक मुकाबल हुआ था तो भारती है पुल से ये दो टीमें सेमिफाइनल के लिए क्वालिफाइ करती हैं और कहना पड़ेगा कि पुल बी में ये दो टीमें जो हैं वो क्लेर कट टॉप की दो टीमें थी वही दो टीमें सेमिफाइनल के लिए गई हैं क्योंकि भारत ने तीन मैच जीतें इ वहाँ पर ड्रामा थोड़ा जादा हुआ उस्टेलिया ने तो अपने चारो मैच जीत लिये और वो सीधे सेमी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर गया उस्टेलिया ने श्रिलंका, बंगलादेश, साउथ अफरिका सभी को न्यूजलेंड्स चारो टीमों को अरा दिया लेकिन दूसरे अस्थान के लिए वहाँ पर जबरदस्त संघर्ष देखने को मिला श्रूम में श्रिलंका की टीम आगे दिख रही थी उसने अपने पहले दोनों मैच जीते थे और लग रहा था कि श्रिलंका की टीम सेमी फाइनल में पहुँच जाएगी लेकिन अपने बाद के द अखरी मैच से पहले तक जो है न्यूजिलंड का पलड़ा भारी दिख रहा था क्योंकि दक्षिन अफ्रिका उस समय अपने पुल में सबसे नीचे था तो वहाँ से दूसरे अस्थान पर आना बड़ी बात होती है और मुश्किल भरा भी था क्योंकि न सिर्फ उसे जीत दर करनी थी और देखिए उसने ये करिश्मा कर लिया उसने बांगला देश को 18 में ओवर में पराजित किया और नेट रन रेट के आधार पर अपने पुल में दूसरा अस्थान हासिल कर लिया और इस से न्यूजिलंड का सेमी फाइनल में पहुँचने का सपना तूट गया तो जो सेमी फाइनल में भिडन्त होनी है उसमें पुल A के विनर आस्ट्रेलिया से जो मकाबला होगा वो पुल B में दूसरे अस्थान पर रहने वाली टीम जो है भारतीय महिला टीम इन दोनों के बीच सेमी फाइनल का पहला मकाबला होगा जबकि पुल B की विनर इंगलैंड क टीम के साथ पुल A का जो दूसरे अस्थान पर टीम रही है साउथ अफरिका इन दोनों के बीच दूसरा मकाबला होगा पहला सेमी फाइनल जो कि भारत और आस्ट्रेलिया के बीच खेला जाएगा वो गुरुवार 23 फरवरी को खेला जाएगा जबकि इंगलैंड और गाहें उस पर लगी हैं क्योंकि ये मकाबला बहुत ही रोचक होने वाला है ये मकाबला है साल 2020 की फाइनलिस्ट टीमों के बीच 2020 में भी भारत और आस्ट्रेलिया की टीम जो है वो फाइनल में पहुँची थी और वहाँ पर दोनों के बीच मकाबला हुआ था ये बात चलेगा जब दोनों टीमें एक दूसरे से भीड़ेंगी अभी आपके लिए सूचना ये है कि महिला T20 विश्व कपम के सेमी फाइनल में पहुचने वाली चारो टीमों का फैसला हो गया है पहले सेमी फाइनल में भारत का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से होगा जबकि दूसरे से में फाइनल में इंग्लाइंड की टीम मेजबान साउथ अफ्रीका से भीड़ेगी अभी के लिए इतना ही इजाज़त दें नमस्कार